Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों आज के इस वीडियो में Delhi Police constable 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। 24 नवंबर 2023 को हम 3rd shift का एनालिसिस कवर करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट और 2nd shift का एनालिसिस आपको कवर करवा चुके हैं। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोस को जरूर से देखिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन हम आपको ऑलरेडी कवर करवा चुके हैं। क्लियर है? और इससे पहले की जितनी भी पीडीएफ है हम सारी टेलीग्राम पर अपडेट कर दी है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि टेलीग्राम को अगर ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। गाइज आगे आने वाले किसी भी दिन आपका एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें ताकि हम आपको सटीक एनालिसिस दे पाएं। क्लियर है? फाइनली स्टार्ट करते हैं जीके करंट अफेयर के पहले क्वेश्चन से। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है स्वर्ण मुद्रीकरण। देखिए यहाँ पर हमें इस तरह से उन्होंने बताया था क्वेश्चन, स्वर्ण मुद्रा योजना कौन से सन में शुरू हुई थी, इस तरह से उन्होंने बताया था। पर एग्जैक्ट क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था, स्वर्ण मुद्रीकरण योजना कब शुरू की गई थी। क्लियर है? तो 5 नवंबर 2015 से शुरू ये की गई थी। स्वर्ण मुद्रीकरण योजना, गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम इसको बोला जाता है। भारत सरकार की एक योजना है जिसकी घोषणा दो हज़ार पंद्रह सो-, पंद्रह सोलह के बजट में की गई थी। और ये जो योजना है स्वर्ण जमा योजना यानी गोल्ड डिपॉजिट स्कीम के स्थान पर शुरू की गई थी। 5 नवंबर 2015 से यह योजना लागू हुई थी, तो यही आपको डेट बतानी थी। अगला क्वेश्चन है, नीति निदेशक तत्व राज्य की असमानता के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया था? तो बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर आपको पता ही है, यहाँ से ऑलरेडी पहले भी क्वेश्चन बन चुका है। तो भारतीय संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से 51 तक राज्य के सभी जो है राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी का वर्णन है। और ये जो, जो है डीपीएसपी ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा संविधान में ये तत्व जोड़े गए थे और इसने अनुच्छेद उनचालीस ए जोड़ा था। इसके तहत समान न्याय को बढ़ावा देना, गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करना। बयालीसवां संविधान संशोधन ने अनुच्छेद 31 सा के दायरे को और ज्यादा बढ़ा दिया। इसने सभी नीति निदेशकों को अनुच्छेद 14 से 19 के तहत दिए गए मूल अधिकारों पर वरीयता दी। अगला क्वेश्चन पूछा गया, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में किसका उल्लेख नहीं है? तो उल्लेख नहीं है, इस पर आप विशेष जोर दीजिएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में किसका उल्लेख नहीं है? तो प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है। भारत में प्रेस की स्वतंत्रता भारत के संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत गारंटीकृत भाषण और अभिव्यक्त की स्वतंत्रता में से निहित है। इस अनुच्छेद में इसका विशेष रूप से उल्लेख नहीं किया गया है। क्लियर है? तो यही बेसिकली आपसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? सही जवाब रहेगा भारत के राष्ट्रपति। महान्यायवादी की जो नियुक्ति की जाती है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत में महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, इसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। महान्यायवादी भारत सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं, वे देश के सर्वोच्च न्यायिक अधिकारी होते हैं। देखिए 1st shift में भी इनसे दो क्वेश्चन हम बने थे, हमने आपको बताए थे, और इस शिफ्ट में भी क्वेश्चन बना है। तो लगातार जो क्वेश्चन है अगर आपने देखा होगा वीडियो सही करके आएंगे तो एनालिसिस डिटेल्ड देखा करें, काफी ज्यादा हेल्प वहां से होती है। सीधे सीधे आपके जो नंबर है वहां से इंक्रीज होते हैं।
महान्यायवादी को नियुक्त करने के लिए राष्ट्रपति सरकार की सलाह लेते हैं। महान्यायवादी की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के तहत की जाती है। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा में सबसे ज्यादा सीटें कितनी हो सकती हैं? तो विधानसभा में सबसे ज्यादा जो सीटें हो सकती है ये 500 हो सकती है, 500। भारत के संविधान के मुताबिक एक राज्य की विधानसभा में 500 से ज्यादा सदस्य नहीं हो सकते हैं, यानी कि ज्यादा से ज्यादा 500 हो सकते हैं, 500 से ज्यादा नहीं हो सकते हैं और 60 से कम सदस्य नहीं हो सकते। अगर आपसे आगे पूछ लिया जाए कि विधानसभा में सबसे कम सीटें कितनी हो सकती है तो 60 हो सकती है, 60 से कम नहीं हो सकती है, ज़्यादा 500 से ज़्यादा नहीं हो सकती है और कम में अगर पूछे तो 60 से 500 के बीच में हो सकती है। विधानसभा सदस्यों की संख्या राज्य की आबादी के हिसाब से तय होती है। अगला क्वेश्चन है, कथकली नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार कौन है? और ऑप्शन में आपको क्या मिला था, हमने सारे डाल दिए, कथकल, कथकली के जितने भी नृत्यक हैं या कलाकार हैं सारे डाल दिए हैं, जैसे कि मृणालिनी साराभाई, इनसे क्वेश्चन बन चुका है, उदय शंकर, कृष्ण कुट्टी, आनंद शिवरामन, संताराम रामगोपाल, बलोल नारायण मेनन, रुक्मणी देवी, इन सभी से आप देख लीजिएगा इनको, इनमें से जो भी आपको अलग मिला हो वो आपका, यानी कि कथकली नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार, यानी इनमें से ही आपको एक मिला होगा, क्लियर है, इनमें से ही एक मिला होगा, वो सही जवाब आपका रहेगा। कथकली जो है केरल का एक शास्त्रीय नृत्य है और यहाँ एक कहानी नाट्य शैली है, इसमें संगीत और अभिनय का मिश्रण होता है। कथकली में भारतीय महाकाव्यों से ली गई कहानियों का नाटकीकरण किया जाता है। इसमें अभिनय के चार पहलू होते हैं, अंगिका, आहार, वचिका, है ना, वाचिका जिसको बोला जाता है, सात्विका। अगला क्वेश्चन है, गिटार कौन बजाता है? गिटार कौन बजाता है? गिटार वादक जो होते हैं वो गिटार बजाते हैं। गिटार बजाने वाले व्यक्ति को गिटार वादक कहते हैं। गिटार वादक कई तरह की गिटार बजा, बजा सकते हैं, जैसे कि शास्त्रीय गिटार होती है, ध्वनिक गिटार होती है, इलेक्ट्रिक गिटार होती है और बास गिटार होती है। तो ये चार पांच तरीके की गिटार होती है। अगला क्वेश्चन है, कपास की खेती किस राज्य में नहीं होती है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में कपास की खेती नहीं होती है। छत्तीसगढ़ में कपास की खेती नहीं होती है। कपास की खेती भारत के प्रमुख भागों में होती है, जैसे कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, इनके कुछ हिस्सों में होती है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक राज्य से होकर कौन सी नदी गुजरती है? यानी कि कौन सी नदी सबसे अधिक राज्यों से होकर गुजरती है? तो ये गंगा नदी है। भारत में सबसे ज्यादा राज्यों से होकर गुजरने वाली नदी गंगा है। ये जो नदी है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? सही जवाब रहेगा पश्चिम बंगाल। भारत में जूट का सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है ये पश्चिम बंगाल, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मार्च 2021 तक पश्चिम बंगाल में देश के कुल कच्चे जूट का 50% से ज्यादा उत्पादन होता था। जूट जो है खरीफ की फसल है और जूट की खेती मुख्य रूप से पूर्वी भाग में गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा की समृद्ध जलोढ़ मिट्टी पर केंद्रित है। अगला क्वेश्चन है, अठारह में कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के वायसराय या गवर्नर जनरल कौन था? क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था आपका, हो सकता है क्वेश्चन ये आपका बना हो और ये इस तरह का दो पैटर्न से ये क्वेश्चन बेसिकली पूछा जाता है। एक तो ये ऊपर बता दिया, एक ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सही जवाब रहेगा लॉर्ड डफरीन, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोनों क्वेश्चन का। क्लियर है, पैटर्न अलग अलग हो सकता है, क्वेश्चन का आंसर आपका एक ही आएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर को हुई थी अठारह में बॉम्बे में, और इसकी शुरुआत एक सेवानिवृत्त ब्रिटिश सिविल सेवक एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, इन्होंने भारतीय नेताओं के साथ में मिलकर की थी।
क्लियर है? पहले सत्र के लिए ह्यूम ने भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड डफरिन से अनुमति प्राप्त की थी। अगला क्वेश्चन है, स्थायी बंदोबस्त प्रणाली से रिलेटेड एग्जैक्ट क्वेश्चन ये आपका नहीं मिल पाया कि क्या आपका पूछा गया था। स्थायी जो बंदोबस्त है ये जमींदारी प्रथा की एक विशेषता थी और इसे सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था। ये जो व्यवस्था है बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस और उत्तरी कर्नाटक में लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी किसको कहा जाता था? तो उस उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में फ्रंटियर या फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी के नाम से खान अब्दुल गफ्फर खान को जाना जाता था। खान अब्दुल गफ्फर जो है खान अब्दुल गफ्फर खान को फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी भी कहा जाता था। खान अब्दुल गफ्फर खान उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत से सविनय अवज्ञा आंदोलन के एक सक्रिय समर्थक थे। अगला क्वेश्चन है, कांस्य मूर्ति किससे बनाई किससे बनाई जाती है? इस तरह से क्वेश्चन था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया था, है ना। बाकी हमने डिटेल डाल दी है। कांसे की ढलाई हड़प्पा के लोग जो है कांसे की ढलाई बड़े पैमाने पर करते थे और इस काम में वे प्रवीण थे। इनकी कांस्य मूर्तियां कांसे को ढालकर बनाई जाती थी। इस तकनीक के अंतर्गत सर्वप्रथम मोम की एक प्रतिमा या मूर्ति बनाई जाती थी। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार कितने राज्यों की महिला साक्षरता दर 90% से अधिक है? तो एक ही राज्य ऐसा है जिसकी महिला साक्षरता दर 90% से अधिक है और वो है आपका केरल। बाकी जो है 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग आपसे पूछे तो उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है और बाकी सभी की 90 से नीचे। देखिए हमने यहाँ पर ये स्क्रीनशॉट डाल दिया है, आप अच्छे से देख कर जाएं इसको। क्लियर है? केरल की अगर अपन बात करें गाइस तो केरल जो है, केरल की साक्षरता जो दर है ये है तिरानवे दशमलव इक्यानवे प्रतिशत। क्लियर है? और पुरुष साक्षरता है छियानवे दशमलव दो प्रतिशत, महिला साक्षरता दर है इक्यानवे दशमलव अंठानवे प्रतिशत, नौ आठ प्रतिशत। तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा है कि कौन सा ऐसा राज्य है, कितने राज्य हैं, है ना, कितने राज्यों की महिला साक्षरता दर नब्बे से अधिक है। तो एक ही ऐसा राज्य है जो नब्बे प्रतिशत से जहाँ की महिला साक्षरता दर ऊपर है, नब्बे प्रतिशत से ऊपर, बाकी सबकी नब्बे से नीचे ही है केरल को छोड़कर, है ना। तो इस तरह से अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए कितने राज्यों की पुरुष साक्षरता जो दर है ये नब्बे प्रतिशत से अधिक है, तो आप काउंट करिएगा सभी, काफ़ी मतलब ज़्यादा स्टेट है नब्बे वाले, नब्बे से ऊपर वाले, तो उनको आप देख लीजिएगा, लिस्ट निकाल लीजिएगा और आप सारे काउंट करके जाइएगा, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन बन चुका है तो हो सकता है पुरुष का पूछ लिया जाए और या मेन साक्षरता में भी आपका पूछ लिया जाए, कुछ भी हो सकता है, तो आप देखकर जरूर से जाए। अगला क्वेश्चन है हमारा the state of my life, the test of my life, माफ कीजिएगा, the test of my life पुस्तक किसने लिखी थी? सही जवाब रहेगा युवराज सिंह ने। The test of my life पुस्तक युवराज सिंह की आत्मकथा है। अपनी पहली पुस्तक the test of my life में उन्होंने खुलासा किया कैसे अनिद्रा से पीड़ित खांसने, है ना, खांसने से खून की उल्टी और खाने में असमर्थता की वजह से उन्होंने भगवान के साथ एक सौदा किया। युवराज सिंह एक पूर्व भारतीय क्रिकेटर और कैंसर सर्वाइवर है, है ना, रहे हैं। 2011 में वहां आईसीसी विश्व कप में प्लेयर ऑफ the tournament के रूप में उभरे थे। अगला क्वेश्चन है अभिनव बिंद्रा की पुस्तक कौन सी है? सही जवाब रहेगा a shot at history my obsessive Journey to Olympic gold a short a history my obsessive journey to Olympic gold, ये इनकी पुस्तक है अभिनव बिंद्रा की, याद रखिएगा। और 2011 देखिए यहाँ पर आपको एक 2011 भारतीय 2011 2000 भारतीय 2008 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता अभिनव बिंद्रा के संस्मरणों का संग्रह है। अगला क्वेश्चन है, अनिल कुंबले कुंबले ने 10 विकेट किस सन में बनाए थे या लिए थे? तो 10 जो विकेट लिए थे अनिल कुंबले ने, ये लिए थे 1999 में, 1999 में। 4 से 7 फरवरी 1999 तक दिल्ली के तत्कालीन फिरोज शाह कोटला स्टेडियम, जिसका नाम अब है अरुण जेटली स्टेडियम, क्लियर है। तो इसमें चल रहे उस मुकाबले में लेग स्पिनर कुंबले ने एक पारी में 26.3 ओवरों में 9 मेडन के साथ 74 रन देकर 10 विकेट चटकाए थे। तो यही बेसिकली पूछा है कि कब लिए थे, किस सन में लिए थे, 1999 में लिए थे, कहाँ पर लिए थे, कोटला स्टेडियम में, फिरोज शाह कोटला, जिसको अब अरुण जेटली स्टेडियम बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, ज्यूरिख डायमंड लीग 2022 फाइनल जीतकर डायमंड लीग ट्रॉफी जीतने वाले इतिहास में पहले भारतीय एथलीट कौन बन गए हैं? इनका नाम है नीरज चोपड़ा। सितंबर 2022 में नीरज चोपड़ा ने ज्यूरिख डायमंड लीग 2022 फाइनल जीतकर डायमंड लीग ट्रॉफी जीतने वाले इतिहास के पहले भारतीय एथलीट बन गए हैं। भारतीय दिग्गज ने टोक्यो 2020 के रजत पदक विजेता भी है और 2016 के चैंपियन जेकब वाडलेज को हराकर अठासी दशमलव चार चार मीटर का सर्वश्रेष्ठ थ्रो रिकॉर्ड किया है। अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? सही जवाब जो रहेगा आपका ये रहेगा अर्थशास्त्र, कौटिल्य की कृति है ये अर्थशास्त्र पुस्तक इनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर बनाई गई थी? तो ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर बनाई गई थी। दूसरी पंचवर्षीय योजना तथाकथित महालनोबिस मॉडल पर आधारित है और यहाँ भारतीय सांख्यिकी संस्थान के संस्थापक और नेहरू के करीबी सहयोगी पीसी महालनोबिस द्वारा भारतीकृत यूएसएसआर मॉडल था। अगला क्वेश्चन पूछा गया, जीडीपी से रिलेटेड डेटा दिया था, कुछ डेटा आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलामंडी कृष्णा नायर का संबंध किससे? इसी तरह से कोई क्वेश्चन था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया है। हो सकता है इस नाम में थोड़ा सा आपका पैटर्न चेंज हुआ है, यानी कि जिन्होंने बताया उस नाम में थोड़ा सा गड़बड़ी है, इसलिए इसका आंसर बता पाना पॉसिबल नहीं है। आप एग्जैक्ट नाम बताइए, हम आपका आंसर दे देंगे, कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 में भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? तो 2011 में भारत का जो जनसंख्या घनत्व था ये था तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। जनसंख्या घनत्व का विश्वव्यापी औसत लगभग 15 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था और भारत की जनगणना प्रत्येक दस वर्षों में की जाती थी। लास्ट टाइम ये जो हुई थी ये हुई थी 2011 में, उसके बाद में अभी तक नहीं हुई। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल शुभंकर आपसे पूछा था, है ना, तो हो सकता है 2022 का ये पूछ लिया गया। देखिए बर्मिंघम में खेले गए राष्ट्रमंडल खेलों का जो शुभंकर है इसका नाम है Perry the bull, Perry the bull, है ना। तो पेरी एक बेल है जो बहुरंगी षटभुजों से सजा हुआ है, इसका नाम बर्मिंघम के पेरी बर नाम के इलाके पर बेसिकली पेरी द बुल रखा गया था।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में नृत्य के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो मध्य प्रदेश में नृत्य के लिए राष्ट्रीय कालिदास सम्मान और राष्ट्रीय कुमार गंधर्व सम्मान ये दोनों दिए जाते हैं। और यहाँ पर आपका इनमें से दोनों में से एक ही ऑप्शन में मिला होगा, कोई सा भी होगा। क्लियर है? जहां तक पॉसिबिलिटी है राष्ट्रीय कालिदास सम्मान आपको दिया होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, कालिदास पुरस्कार मध्य प्रदेश के किस शहर में दिया जाता है? तो ये उज्जैन शहर में दिया जाता है। कालिदास सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाला एक प्रतिष्ठित कला पुरस्कार है और मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में कालिदास सम्मान दिया जाता है। यह सम्मान महान कवि महान कवि कालिदास के सम्मान पर नाम पर दिया जाता है। क्लियर है? तो ये सारे के सारे जीके के क्वेश्चन जितने मिले एज it is आपको बताने में आपकी हेल्प की है। कंप्यूटर में एक्सेल से क्वेश्चन बना है, एमएस वर्ड से क्वेश्चन बना है और शॉर्टकट की से भी क्वेश्चन आपका बना है। इसके अलावा और भी आपके जो क्वेश्चंस बन रहे थे लगातार ईमेल वगैरह से, हो सकता है उनसे भी क्वेश्चंस बने हैं, पर हमें इतने ही मिले जितना आपने आपको बताया है। मैथ्स की बात करें तो पांच से क्वेश्चंस बनाए, समीकारी से क्वेश्चन बनाए, परसेंटेज से बनाए और सरलीकरण से बनाए। ये टॉपिक हमें मिले हैं, हो सकता है और भी टॉपिक आपके आज पूछे गए हों। सीरीज से रीजनिंग में, इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग पांच से बना है क्वेश्चन, रीजनिंग में आकृति से क्वेश्चन बना है। तो ये सारे हमने मैथ्स, रीजनिंग, जीके, कंप्यूटर्स, है ना, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको बताने में आपकी हेल्प की है। यहाँ तक कि आपको इससे कुछ हद तक भी आइडिया लगा होगा कि आज का जो पैटर्न है किस तरफ आपका गया है। क्लियर है गाइस? तो गाइस अगर आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पर देखिए इसका जो एग्जाम है इसके लिए आप जो लोग कमेंट में कमेंट करके पूछ रहे हैं वो एक काम ही कर, कर लीजिएगा। आप जो एनालिसिस पीडीएफ हमने टेलीग्राम पर अपडेट किए हैं उन टेलीग्राम पीडीएफ को आप अच्छे से पढ़ के जाएं, क्योंकि वहां से ही आपके क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। क्योंकि अब तक हमने डेली बेसिस पर हर क्वेश्चंस की डिटेल हम कवर करवा रहे हैं और अब तक 12 शिफ्ट तो वो हो गई, 15 ये हो गई, यानी कि कुल मिलाकर जो शिफ्ट हो गई है ये हो गई है 27। 27 शिफ्ट अभी तक हो चुके हैं। और 27 शिफ्ट अगर आप अच्छे से कवर कर लेते हैं गाइस तो यूँ मान के चलेगा कि आपकी जो जितना भी डिटेल बनेगा वो आपका बाहर एग्जाम में नहीं जाएगा, है ना। इतनी सारी डिटेल आपको मिल जाएगी, बस शर्त है आपको उसका रिवीजन करना है और अच्छे से पढ़ के जाना है। इतनी सारी डिटेल आपको कवर, कवर हमने करवा दी है और क्वेश्चंस भी उसी पैटर्न पर बन रहे, कोई नया पैटर्न अभी तक यहाँ पर इतना ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, है ना। तो आप अच्छे से देख कर जाएँ। इसके अलावा पीडीएफ के लिए क्या करना है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन की लिंक से। एसएससी जीडी के लिए जल्द ही हमारी क्लासेस स्टार्ट होंगी, बस ये एग्जाम एंड हो जाए 3 तारीख को, उसके बाद में हम जल्द ही एक नई सीरीज लॉन्च करेंगे आपकी, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। पेड जो कोर्स है उसको हम फ्री में आपको कवर करवाएंगे यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से। तो एक नई शानदार सीरीज रहेगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी के लिए रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे ही कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आप सभी के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। क्लियर है गाइज? तो गाइज वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे कल के 1st shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।